ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ राशियों की जानकारी दूंगा। यह राशियां जुलाई से दिसंबर तक बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। आज मैं आपको लगभग 10 राशियों की जानकारी दूंगा जो जुलाई तक बेहद ही शुभ और भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिनमें से 4 राशियां तो बहुत ही लकी हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करें जो भी चैनल पर पहली बार आए। बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबा दें मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, ये राशियों का जो राशिफल होता है ये नाम के हिसाब से होता है और पंचांग के हिसाब से होता है। ये ज्यादातर यह 70% तक सही बैठता है। जिनकी भी कुंडली नहीं है, बहुत से लोग होते हैं, पहले लोग होते थे ज्यादातर डेट ऑफ बर्थ संभाल करके नहीं रखते थे, उनको पता नहीं होता था, तो वह अपने नाम के हिसाब से राशिफल जान सकते हैं। सबसे पहले mesh Rashi, देखो इधर उधर की बातें छोड़ करके सबसे पहले राशियों पर चलते हैं। mesh Rashi जो बेहद ही भाग्यशाली और शुभ है। mesh Rashi के ऊपर ग्रहण का शुभ योग है, जिससे mesh Rashi के जो बनते हुए कार्य थे वह अब ज्यादा सफल होंगे। यानी बनते हुए कार्यों में विलंब होता था, अड़चने आ जाती थी, अनेक प्रकार की रुकावटें आती थी, तो वो सारी रुकावटें दूर हो जाएंगी। आप चाहे नौकरी के लिए, चाहे व्यापार के लिए परेशान थे, चाहे संतान की ओर से दुखी थे, सारी रुकावटें दूर हो जाएंगी, क्योंकि ऐसा योग बना हुआ है। साथ ही आप कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं, आपका नया कार्य भी शुरू होगा। वही योग vrashabh rashi का भी है। vrashabh rashi वालों को भी अच्छी खासी सफलताएं मिलने वाली हैं। देखो, vrashabh rashi का एक चीज था कि उनको अब तक फल नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब उनका भाग्य बहुत ही अच्छा है और माता लक्ष्मी की विशेष रूप से कृपा उनके ऊपर शुरू हो चुकी है। शुक्र का बहुत ही अच्छा योग है, जो एक प्रकार से राजयोग आप एक प्रकार से कह सकते हैं vrashabh rashi वालों को। संतान, धन, सुख, वाहन, मकान, भूमि, जायदाद आदि का हर प्रकार के लाभ इनको मिलना प्रारंभ हो चुके हैं। आने वाले समय में और ज्यादा लाभ इनको देखने को मिलेंगे। वहीं तीसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. Mithun Rashi के लिए बुध बहुत ही अच्छा है और सूर्य के साथ में योग है, जिससे आपका व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। देखो, अब तक व्यापार में रुकावटें आ रही थी, परेशानी आपके में आ रही थी, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा था, टेंशन आपको थी, और टेंशन जाहिर सी बात हो जाती है, जब पैसा नहीं होगा तो इंसान को टेंशन हो जाती है। लेकिन अब वह टेंशनें दूर हो जाएंगी, क्योंकि अब Mithun Rashi का जो समय है बेहद ही शुभ रहेगा। भगवान सूर्यदेव की कृपा होगी और बुध का सहयोग जो आपके लिए बेहद ही शुभ है। कर्क राशि के लिए यह समय मध्यम रहने वाला है, लेकिन अक्टूबर के बाद में कर्क राशि का समय ज्यादा शुभ रहेगा, लेकिन फिलहाल अभी 11 अगस्त तक कर्क राशि वालों को संभल करके रहना है। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना है। कामयाबी आपको मिलेंगी, लेकिन उसी प्रकार से कठिनाइयां भी आपके सामने रहेंगी। कर्ज ज्यादा आप किसी से ना लें। भूमि जायदाद का कोई केस है तो वह संभल करके रहें आप। किसी से लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उसमें अभी आपको परेशानी आ सकती है, इसलिए आप हनुमान जी की, भगवान शिव जी की पूजा करते रहें, जिससे आपको परेशानी ना आए। वही Singh Rashi, Singh Rashi का योग बहुत ही अच्छा है, बेहद ही शुभ। Singh Rashi के ऊपर ग्रहण का बहुत ही अच्छा योग है। संतान का योग बनेगा। शादी के बाद में संतान की प्राप्ति नहीं होती तो वह होगी। नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, कारोबार अच्छा चलेगा। आप धर्म कर्म का कार्य भी करेंगे, दान पुण्य करेंगे, दूसरों की सहायता करेंगे। यह कार्य आपके हाथ से होंगे, Singh Rashi के हाथ से, क्योंकि Singh Rashi बहुत ही अच्छी चल रही है। यह जातक और जातका यानी स्त्री पुरुष दोनों की राशि के हिसाब से राशि फल है। कन्या राशि वालों को भी सफलता मिलेगी। कन्या राशि वालों के लिए भी समय बहुत ही अच्छा है। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि बुध गुरु दोनों ही आपके लिए बेहद ही अच्छे हैं और साथ में सूर्य का आशीर्वाद भी आपको मिल रहा है, जिससे आपके मन में कोई टेंशन थी, किसी प्रकार को लेकर के कोई विचार था, किसी प्रकार को लेकर के किसी बात को लेकर के आपके मन में कोई विचार था, कोई टेंशन थी, सारी परेशानी आपको दूर हो जाएंगी। साथ ही आपको संतान का सुख भी मिलेगा भगवान विष्णु की कृपा से। और संतान की वजह से अगर संतान आपके पहले थी, उनके कैरियर को लेकर के आप टेंशन में थे, तो वह भी अब दूर होगा। कामयाबी आपके पास आएगी हर प्रकार की तरह से। तुला राशि, यह राशि भी बेहद ही अच्छी रहने वाली है। इस राशि वालों को भी विशेष कामयाबी मिलेगी। मान सम्मान प्रतिष्ठा, आपकी किसी बात को लेकर के घर वालों से लड़ाई झगड़ा हुआ था तो वह भी दूर होगा और घर वालों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। कोई कार्य आप कर रहे हैं या विदेश में आप रहते हैं या बाहर जाने की सोच रहे हैं या नौकरी के लिए सोच रहे हैं तो आपको सफलताएं मिलना शुरू हो जाएंगी। संतान का सुख मिलेगा, साथ ही परिवार का सुख भी आपकी राह देख रहा है, परिवार का सुख भी आपको मिलेगा। दोस्तों एक चीज का ध्यान रखें, अगर आपको कोई परेशानी है, कोई टेंशन है तो आप कमेंट जरूर करें। रिप्लाई में सबका नहीं दे पाता, लेकिन आपको वीडियो बना करके जरूर उसकी जानकारी दूंगा, जिसको भी जो परेशानी है। वही वृश्चिक राशि वालों को संभल करके रहना होगा। वृश्चिक राशि वालों को 11 अगस्त तक विशेष सावधानी बरतनी है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें।
हर प्रकार की कामयाबी मिलेगी, लेकिन वाहन आदि होशियारी से चलाएं, शरीर में चोट आदि का डर रहेगा। कई ऐसी परेशानियां जो आपको आ सकती हैं। धनु राशि के लिए समय बहुत ही अच्छा है, हालांकि बीच में कुछ परेशानी आएंगी। विद्या क्षेत्र, संतान क्षेत्र, कैरियर, नौकरी, व्यापार, हर प्रकार में कामयाबी मिलेगी धनु राशि वालों को। वही मकर राशि वालों के लिए भी समय बेहद ही अच्छा है। किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें, किसी का पैसा ना रखें, किसी के पार्टनर में अगर आप काम कर रहे हैं पार्टनरशिप में तो पूरा विश्वास के साथ में रहें, लेकिन सावधानी भी बरतें। संतान धन का वैभव आपको मिलेगा, संतान सुख मिलेगा, कामयाबी आपको साथ ही मिलेंगी। वही कुंभ राशि वालों के लिए समय बेहद ही शुभ है। कुंभ राशि वालों पर गुरु की विशेष कृपा है, जिससे संतान, धन, सुख, नौकरी, बिजनेस, हर प्रकार के क्षेत्र में आपको सफलता ही सफलता मिलेंगी। आपकी जो असफलताएं अब तक थी, सारी असफलताएं दूर हो जाएंगी। बहुत ही अच्छा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों, पूजा पाठ पर विशेष रूप से आपको ध्यान देना है। आपकी कुंडली में कैसा भी अशुभ दोष हो, अगर आप पूजा पाठ करते हैं तो वह भी शुभ में बदल जाता है, शुभता में बदल जाता है। साथ ही मीन राशि वालों को भी सफलताएं मिलेंगी। मीन राशि वालों का विशेष ही भाग्य अच्छा रहने वाला है। संतान धन की कामयाबी मिलेगी और साथ ही आपके तीन कार्य भी सिद्ध होंगे, यानी तीन जगह से खुशखबरी भी आपकी आएगी। तो ये था कुछ राशियों का राशिफल जो बहुत ही अच्छा है और जुलाई से दिसंबर तक बेहद ही शुभ है। लेकिन प्रतिदिन आपको राशिफल जानकारी मिलती रहेगी। जैसे ही चंद्रमा बदलते हैं, राशि परिवर्तन करते हैं, आपको जानकारी मिलती रहेगी।